हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आज आपके लिए एक शॉल का design लाई हूँ। और देखिए ये शॉल का design मैं कैसे बनाती हूँ। सभी हर बार की तरह इस बार भी कुछ पच्चीस चैन ली हूँ। पच्चीस चैन लेने के बाद सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ। ये देखिए सिंगल क्रोशिया, ये सब मैं पिछले एपिसोड में बता चुकी हूँ, फिर भी देख लीजिए एक बार। ये हमारा पहला रो ख़त्म हो गया। अब मैं दूसरे रो में आऊँगी। दूसरे रो के लिए मुझे दो चेन और यहाँ से design हमारा तीसरे रो में स्टार्ट है। देखिए डबल क्रोशिया, ये देखिए पहला फंदा डबल क्रोशिया और दूसरा फंदा में मैं अगेन उसमें से लेके फिर से एक चैन, एक फंदा लूँगी और दूसरे के ऊपर डालूँगी। पाँच का फिर दो और दो का और एक। फिर से देख लीजिए एक बार और, एक फंदे लेके उसी फंदे में बनाना है। फिर से मैं फंदा ली, फिर दूसरे वाले फंदे में डालना है और इस तरह पाँच का दो, दो का एक। फिर से देखिए आप, design कुछ नहीं है, बहुत ही सरल है। ये देखिए तीन फंदा हो गया है, इस फंदे में ही डालना है और फिर से फंदा लेकर नेक्स्ट वाले फंदे में डालना है। ये देखिए फिर से चैन, अगेन इस फंदे में, फिर से दूसरे फंदे में पांच चैन, पांच फंदे हो जाएंगे, पांच के दो, दो के एक हो जाएंगे। फिर से देखिए एक दो, ये देखिए, और ये हमारा पूरा रो यहाँ तक यही design चलेगा। देखिए ये हमारा one two three four, four row पूरा ख़त्म हो चुका। अब मैं दूसरा कलर डालूंगी इसमें, और दूसरा कलर पर्पल कलर है ये, इस ये कलर डाल दूंगी इसमें और इसी से दो चेन ले लूँगी। ये देखिए, और इसको मैं बिल्कुल सामने करके इसको दबाते चली जाऊंगी। ये देखिए, और सिंगल क्रोशिया, दो चेन, ये देखिए सिंगल क्रोशिया करके और उनको भी बीच में रख करके इसको यूं, इससे हमारे इस नए ऊन का पता भी नहीं चलेगा। इस शॉल को बनाने में मुझे बहुत ही मुलायम और बिल्कुल लाइट कलर का ऊन लेना चाहिए, तभी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है।
ये देखिए, अब मैं फिर से डिज़ाइन की तरफ़ आई हूँ। सेम उसी तरीके से डबल क्रोशिया में design. और मैं ये पूरे यहाँ तक बनाऊँगी। फिर से हमारा ये design इधर बन गया पूरा। उसके बाद सिंगल क्रोशिया सेम पूरी लाइन हमारी ये सिंगल क्रोशिया ही जाएगी। ये देखिए, पूरा लाइन हमारा सिंगल क्रोशिया है। फिर से हमारा design, बस ये हमारा design सेम इसी तरह बनेगा। उसके बाद फिर उधर से आने से सिंगल क्रोशिया इस तरह बनेगा, फिर सिंगल क्रोशिया बनेगा, इस तरह हमारा design बन जाएगा। मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगा और आपको प्लीज़ देखने के बाद हमारे इस चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।